Ram Ram, जय हिंद। आज एक डिबेट को ख़त्म करते हैं, वो है ब्रेड वर्सेस रोटी। आज इसको ख़त्म करते हैं, इसका सत्यानाश करते हैं। बहुत खून पी लिया है इसने कि ब्रेड खाएं कि रोटी खाएं। आगे बढ़ने से पहले ये खाओ, ये हमारा stamina बूस्टर, ठीक है, stamina बूस्टर है हमारा, मतलब बहुत दिल से बनाया है यार, हम भी यूज़ करते हैं। बेसिकली ये आपके testosterone को बढ़ाता है। इसको लेने के लिए सामने नंबर आ रहा है, पंद्रह सौ रुपये इस नंबर पे करना है, जो कि बहत्तर छः सौ अट्ठासी जीरो पंद्रह अठहत्तर, इस नंबर पे पंद्रह सौ रुपये पेमेंट है। और इसी में आपको हम डिलीवरी दे देंगे, कोई अलग से वो चार्जेस नहीं लगेंगे। और ये जो पंद्रह सौ रुपये हैं ये आपको सेंड करके स्क्रीनशॉट और अपना एड्रेस आपको इसी नंबर पे हमें व्हाट्सएप करना है और हम आपके घर सात दिन में पहुंचा देंगे ये, ठीक है। हम यहाँ पे बात करेंगे आज ब्रेड वर्सेस रोटी के। हम सब चीज़ें तुम्हें बताएंगे, बिल्कुल टेंशन मत लेना। हम बहुत सारी चीज़ें तुम लोगों के लिए लेके आए वीडियोस में जो कि डायरेक्ट हेल्प करेंगी। कोई घुमा फिरा के एडिटिंग नहीं बताते, क्योंकि एडिटिंग हमें इस तरीके की वीडियो में नहीं पसंद है जिसमें हम सामने बात कर रहे हो। क्लियर है बात? तो हम जो चीज़ें समझाएंगे भरोसा कर सकते हो या फिर ट्राई करके भरोसा कर सकते हो। पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, ठीक। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं रोटी वर्सेस ब्रेड। अब देखो आज का जो सिनेरियो है, अभी से दस बीस साल पहले ना चले जाना कि हमारे दादा और वो सब वो खाते थे फिर रहते थे, वो चीज़ें अभी मिल नहीं पा रही हैं, ठीक है। तो हम आज की बात करेंगे तो तुम लोग भी आज में ही रहना। आज के टाइम पे अगर हम बात करें तो ये दोनों ही चीज़ें, क्योंकि रोटी हम ज़्यादातर ज़्यादातर बात करते हैं किसकी, गेहूं की। आज के टाइम पे ये दोनों ही चीज़ें आपके पेट के लिए कूड़ा है। गेहूं का सम्मान हम कर रहे हैं, रोटी का पेट भरता है हमारा, हम पूरा सम्मान है इसका, ठीक है। लेकिन जब लोग शहरों में रह रहे हैं, ठीक है, हम उनकी बात कर रहे हैं, जो लोग शहरों में रह रहे हैं हम उनकी बात कर रहे हैं कि ये जो गेहूं की रोटी हम खा रहे हैं ना, जो भी हम ये गेहूं की रोटी परचेज कर, मतलब वो करके खाते हैं, हम उसकी बात कर रहे हैं। देखो होता क्या है, इन दोनों में ही जो गेहूं की रोटी है और ब्रेड है, दोनों में ही कहीं ना कहीं आजकल हमें मैदा देखने को मिलता है, क्योंकि आजकल लोग चक्की पे नहीं जाते हैं गेहूं पिसाने। देखो सीधी सी बात हम बता रहे हैं, आजकल लोग चक्की पे नहीं जा रहे हैं गेहूं पिसवाने, वो पैकेट वाला आटा लेते हैं। और पैकेट वाले आटे चाहे जितना क्लेम कर दें, उनमें वाइट पार्ट जो होता है वो मैदा ही होता है। ये बात आपको माननी पड़ेगी, वो चाहे जितना कुछ क्लेम करें, ठीक है। और उसका रीज़न है, उसका रीज़न ये है कि जब रोटी बनाओगे तो देखने में अच्छी लगेंगी और मार्केट की मार्केटिंग जो कंपनियाँ होती हैं उनको वही दिखाना होता है कि रोटी देखने में अच्छी लग रही है, जबकि एक अच्छी रोटी अगर बनेगी वो देखने में बहुत खूबसूरत नहीं होती है, ध्यान रखना। एक अच्छी जो रोटी बनेगी वो देखने में बहुत अच्छी नहीं लगेगी तुम्हें कि गोरी चिट्टी नहीं होगा, वो ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं रोटी वर्सेस ब्रेड। देखो ब्रेड में सत्तर तरीके की कैटेगरी आती है। एक आती है सफ़ेद ब्रेड, एक आती है ब्राउन ब्रेड, एक आती है मिक्स ग्रेन, और पता नहीं कितनी कितनी ब्रेडें आती हैं। अभी तो कल हमने एक ब्रेड मंगाई, वो डेढ़ सौ रुपये की ब्रेड थी। हम पहली बार जीवन में इतनी महंगी ब्रेड खाई, कोई मज़ा नहीं है, भगवान कसम बता रहे इतनी बिल्कुल। तो हमारे यहाँ जो सबसे ज़्यादा यूज़ होती है वो सफ़ेद Bread, लेकिन हम लोग सोचते हैं हेल्दी के तौर पे हम ले लेते हैं ब्राउन Bread, जबकि ब्राउन Bread में तो इससे भी बदतर है, उसमें मिल जाता है ऑयल। कभी भी ब्राउन Bread जो होती है उसको पूरी तरीके से दबा के देखना, हाथों में कहीं ना कहीं ऑयल लगेगा। Bread में ऑयल कहाँ से आया भैया? वाइट Bread में मैदा है, ब्राउन Bread में ऑयल है, तो दोनों सब कूड़ा है Bread. एक चीज हम बिल्कुल सच बता रहे हैं, घर पे Bread बना सकते हो, बहुत से लोगों ने यूट्यूब पे बनाई हुई है, अगर बनाना चाहते हो तो घर पे, ठीक है। रोटी के बारे में अगर बात करें, देखो फार बेटर देन this, अगर आप गेहूं की रोटी भी खा रहे हो, ठीक है, और कहीं आपने चक्की से आटा अपने सामने पिसवाया है, ठीक है, तो गेहूं की रोटी आपकी सौ गुना बेहतर है इनसे, देवी जी से सौ गुना, ठीक है, सौ गुना बेहतर है। लेकिन जब हमें इंस्टेंट कैलोरीज की जरूरत होती है, जब हमें लगता है कि यार हमें तुरंत कुछ चाहिए, कुछ बाहर वर्कआउट करने के लिए, उस समय के लिए हम बिल्कुल रिकमेंड करेंगे कि आप वाइट Bread ले सकते हो। क्योंकि क्या होता है कि अगर मान लो डेढ़ घंटे बाद वर्कआउट है, एक घंटे बाद वर्कआउट करना है, तो जो एक डेढ़ घंटे बाद वर्कआउट करना है उसमें जो तुरंत एनर्जी चाहिए वो रोटी नहीं दे पाएगा। रोटी को एटलीस्ट डेढ़ से दो घंटा तो चाहिए, लेकिन वाइट Bread अगर खाते हो वो तुरंत आपको एनर्जी देता है। तो अगर वर्कआउट के पहले कुछ नहीं खाया, सीधा सा समझाते हैं, अगर वर्कआउट के पहले कुछ नहीं खाया है और खाना है तो Bread खा सकते हो अगर तीस मिनट के अंदर का टाइम है। लेकिन अगर ये देख रहे हो कि ढाई से तीन घंटा है अभी, तो कोई मील बना लो या फिर रोटी से ही कुछ बना सकते हो, ठीक है। मेरे कहने का मतलब बस ये है, सौ में से नब्बे बार रोटी को ही प्रेफर करो। अब रोटी की वैरायटी के बारे में किसी दिन और बात करेंगे, लेकिन अभी के लिए हम बस इतना बता रहे हैं, जब भी चूज करने का मौका मिले तो हमेशा रोटी को Bread के ऊपर प्रेफर करो। मतलब रोटी सबसे पहले है, Bread बाद में है। Bread हमारे पास एक लास्ट ऑप्शन है एज अ सर्वाइवल, ठीक है, बस इतना समझ लो, Bread को एज अ सर्वाइवल रखो, बाकी आप रोटी रखो। सैंडविच बनानी है, रोटी इतनी क्रिस्प हो कि इतनी टेस्टी लगती है, कभी भी बनाना, पनीर सैंडविच जो बनती है कभी भी हम बना के दिखाएंगे कभी, उसके बीच में आप रोटी रखते हो, मतलब पनीर वनीर बाकी सब स्टफिंग रखते हो, ऊपर से रोटी लगाते हो, क्या गजब की बनती है। रोटी से लोग पिज़्ज़ा भी बनाते हैं, ठीक है, बनाते हैं क्या, हमने घर में अपने खाया है, और बहुत टेस्टी, क्रिस्पी, क्रंची सब कुछ मिल जाएगा। तो Bread हमारी सर्वाइवल हो गई, लेकिन गेहूं जो की रोटी जो है वो हमारी डेली की नीड है। अब रोटी को भी आप चेंज कर सकते हो, इसमें जो गेहूं की रोटी उसको मिक्स ग्रेन के साथ ऐड कर सकते हो, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, चना बाकी सब चीज़ें जो मिलके आटा बनता है, ठीक है। लेकिन खैर हम यहाँ पे यार रोटी की बात नहीं कर रहे हैं, तो बस इतना ही कहेंगे कि वाइट Bread हो, कोई भी Bread हो, Bread जब आप मार्केट से लेके आओगे के क्लेम वो कुछ भी कर सकते हैं, नहीं होगा वो चीज़ें, इस बात का ध्यान रखना। इससे अच्छा है कि रोटी खाओ, नहीं तो Bread तब खाओ जब आपको सर्वाइवल का प्रॉब्लम हो कि भैया अब हमें भूख लगी है, आधे घंटे बाद जिम जाना है, वर्कआउट करने आना है, फिर आप वाइट Bread प्रेफर कर सकते हो। कभी-कभी के लिए कोई इतनी दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। आज के वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।